हिमाचुर परदेश के राज़पाल शिपरताप शुकला ने राजभवन में हिमाचुर परदेश के सोलन की रहने वाली परवता रोही बलजीत कौर को सम्मानित किया उन्होंने बलजीत कौर की परवता रोहन के एक शित्र में उपलब्धियां और जजबे के लिए सराहना की इस अफसर पर बलजीत कौर की माता शांती देवी भी उपस्थि थी इस अफसर पर राजजपाल ने कहा कि परदेश के लिए यह गर्व की बात है कि बलजीत कौर ने दुनिया की सबसे उची चोटी एवरेस्ट पर भारत का तिरंगा लहराया है उन्होंने एक महीने से कम समय में एवरेस्ट समेत आठ हजार से उची पांच परवत चोटियों पर चड़ कर अपनी प्रतिभा को सिद्ध किया है गत अप्रेल महमेज जिंदगी और मौत की बीच की जंग जीत कर माउंट अनपूना को फते कर वापस घर आई बलजीत कार के अद्वित्य साहस को प्रेड़ना दायक बताया उच्वल हिमाचल के लिए ब्यूरो रिपोर्ट शिमला